नमस्कार दोस्तों, रेडी टू Guide चैनल पर मैं आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। तो दोस्तों आज की जानकारी बहुत ही शानदार है जो मैं आपको बताने वाला हूँ दोस्तों, क्योंकि आपको पता है दोस्तों Pacl कंपनी पर बैन लगा दिया था, यानी कि Pacl कंपनी को दोस्तों बंद कर दिया गया था। और Pacl कंपनी को जब बंद किया गया दोस्तों तो बहुत सारे ऐसे एजेंट थे, बहुत सारे ऐसे इन्वेस्टर थे जो कह रहे थे कि Pacl कंपनी बहुत ही शानदार है, इसको बंद नहीं करना चाहिए था। अब इसे अब से पहले किसी भी निवेशक का पैसा कभी नहीं रुका, सभी का मिल गया। और बिल्कुल सही बात है, ये सभी का पैसा मिला भी है। पर दोस्तों अगर किसी कंपनी को अगर बंद किया जाता है तो उसके पीछे कोई ना कोई रीजन होता है, यानी कि कंपनी को ऐसे ही बंद नहीं किया जाता। हालाँकि जब Pacl कंपनी काम कर रही थी, चल रही थी, तो दोस्तों उस समय कंपनी से जो भी टैक्स वगैरह मिल रहा था वो भी सरकार को जा रहा था, उसके बावजूद कंपनी को बंद किया। ऐसी बहुत सारी कंपनी है, उसके बाद कम से कम एक हज़ार कंपनी दोस्तों बंद की गई। अब ऐसी ही आपको एक जानकारी देखने को मिलेगी दोस्तों यहाँ पर आरबीआई की, यानी कि Reserve Bank of India की। तो दोस्तों Reserve Bank के इस कदम से लाखों लोगों को झटका, चार बैंकों पर लगाया बैन, पैसों की निकासी भी हुई लिमिटेड। यानी कि दोस्तों चार बैंकों पर बैन लगा चुका लग चुका है भारत सरकार की तरफ से, यानी कि Reserve Bank of India की तरफ से दोस्तों। अब बात करते हैं कि आरबीआई और सेबी में क्या डिफरेंस होता है दोस्तों। जब भारत के अंदर कोई कंपनी काम करती है दोस्तों, उसको लाइसेंस दिया जाता है तो उसको सेबी से रजिस्टर्ड होना पड़ता है। सेबी उसको रजिस्ट्रेशन देती है। सेबी से रजिस्टर्ड होने के बाद ही भारत के अंदर कोई भी कंपनी काम कर सकती है, चाहे वो छोटी हो या बड़ी हो। ऐसे ही दोस्तों जब भारत के अंदर बहुत सारे बैंक होते हैं, बैंकों को जब भारत में काम करना है, एक नया बैंक खोलना है, तो उससे पैसे आरबीआई यानी कि Reserve Bank of India, जो कि भारत का दोस्तों राष्ट्रीय बैंक होता है, उससे जो है दोस्तों परमिशन लेनी पड़ती है और रजिस्टर्ड कराना पड़ता है। जब आरबीआई को लगता है कि ये बैंक अच्छा परफॉर्मेंस नहीं कर रहे हैं, यहाँ पर जो है लोगों का पैसा डूब सकता है, तो ऐसे में आरबीआई दोस्तों बैंकों को बैन कर देती है। वैसे ही जैसे सेबी बैन करती है, जब लगता है सेबी को कि किसी कंपनी में निवेशकों का पैसा डूब जाएगा, आगे चलकर निवेशकों का पैसा मिलना मुश्किल हो जाएगा, तो सेबी वहां पर उन कंपनियों को बैन कर देती है। तो दोस्तों सेम ही बात है आरबीआई की। तो आरबीआई ने चार बैंकों पर बैन लगाया है, बैंक क्यों लगाया है पूरी जानकारी देखेंगे दोस्तों, ताकि आप सही से समझ पाएं कि भारत सरकार के लिए दोस्तों कोई कंपनी ही नहीं, कोई बैंक भी है, उस पर भी बैन लगाया जा सकता है दोस्तों। तो यहाँ पर आप देखेंगे आरबीआई के इस कदम से लाखों लोगों को झटका, चार बड़े बैंकों पर लगा ban. Reserve Bank of India दोस्तों ने चार बैंकों पर जो कड़ा कदम उठाया है, इसके साथ ही भारतीय Reserve Bank की ओर से चार बैंकों पर प्रतिबंध लगा दिया गया है। वहीं लोगों के जरिए बैंकों से पैसे निकालने की जो समय सीमा है दोस्तों उसको सेट कर दिया गया है। यानी कि अगर मानकर चलिए कि आपके लाखों रुपए हैं तो अब आप लाखों रुपए नहीं निकाल पाएंगे, क्योंकि जो Reserve Bank ने कहा है कि आप इतने पैसे निकाल सकते हैं, तो उसी सीमा के अंदर आप इन बैंक से पैसा निकाल सकते हैं। तो क्या मैटर है, क्यों बैन लगाया गया है, क्या बात है, पूरी डिटेल में दोस्तों आपको समझाने वाला हूं, ताकि आप ये हमेशा याद रखें कि Reserve Bank और सेबी बैन क्यों लगाती है दोस्तों। अब दोस्तों यहां पर है आरबीआई रूल्स। यहां पर देखिए, भारतीय बैंक समय समय पर कड़े फैसले लेती है। कई बार आरबीआई बैंक अन्य बैंकों के खिलाफ प्रतिबंध या जुर्माना भी लगाती है दोस्तों। अब आरबीआई की ओर से जो कड़ा कदम उठाया गया है दोस्तों, इसमें जो है निवेशकों को, यानी कि जितने भी कस्टमर हैं जिन्होंने पैसा लगाया हुआ था, जिनका पैसा जमा था दोस्तों, उनको प्रॉब्लम हुई है। इन बैंकों पर जो प्रतिबंध लगाया गया दोस्तों आरबीआई की तरफ से, इनमें ग्राहकों के अपने बैंक खातों से पैसे की जो निकासी है दोस्तों, या जो पैसा लगा निकालना है दोस्तों पर, इस पर भी जो है प्रतिबंध है। इन बैंकों की बिगड़ती आर्थिक स्थिति को देखते हुए यह कदम उठाया गया है दोस्तों। अब किसी बैंक की, आप समझेंगे किसी बैंक की आर्थिक स्थिति क्यों बिगड़ जाती है। देखिए, आप पैसा जमा करते हैं, पैसा निकालते हैं, तो इतना तो ठीक है दोस्तों, अगर कोई पैसा निकाल रहा है तो कोई जमा कर रहा है, यहाँ पर किसी बैंक की स्थिति खराब नहीं होती है। बैंकों की स्थिति तब खराब होती है कि जब कोई बैंक किसी को लोन देती है दोस्तों। मानकर चलिए किसी व्यक्ति ने किसी बैंक से लोन लिया, अब वो लोन चुकाने में असमर्थ है, यानी कि लोन का पैसा गुम हो चुका है दोस्तों। जब बैंक को पैसा नहीं चुकाया जाता है लोन का, लोन डूब जाता है, तो ऐसे में दोस्तों जो बैंकों का पैसा है वो भी डूब जाता है। और बैंकों में पैसा कहाँ से आया है? वो लोगों का पैसा है दोस्तों, हमारा है, आपका है, आम लोगों का पैसा है जो हम बैंक में जमा करते हैं। बैंक उसी पैसों को किसी थर्ड व्यक्ति को दोस्तों लोन पर दे देती है और उससे जो पैसा मिलता है, ब्याज मिलता है दोस्तों, उससे पूरी बैंकिंग प्रक्रिया चलती है। जो स्टाफ की सैलरी वगैरह है वो भी वहीं से आती है। अब दोस्तों ऐसे में अगर बैंकों का जो पैसा है जो दिया हुआ है ऋण के रूप में, लोन के रूप में, अगर वो पैसा समय पर नहीं मिल पाए, बैंक डूब जाए, यानी कि कोई जो पैसा लेता है वो डूब जाए या वो फ्रॉड कर दे, वो भाग जाए। आपने देखा है इससे पहले भी बहुत सारे केस देखने को मिले थे, विजय माल्या के और ऐसे बहुत सारे थे, मोदी के और नीरव मोदी, तो ऐसे बहुत सारे केस देखने को मिले थे जहां पर यह कहा गया था कि इन्होंने बैंकों को कई हजार करोड़ रुपए का चूना लगाया दोस्तों। तो ऐसे ही केस है, इन बैंकों की स्थिति भी इसीलिए खराब है। और ऐसे में दोस्तों आरबीआई के अनुसार जो बैंक है दोस्तों, उनमें साई बाबा जनता सहकारी बैंक है, the Mussoorie friends union cooperative bank limited, Suri Paschim bank और बहराइच के नेशनल अर्बन कोऑपरेटिव लिमिटेड पर प्रतिबंध लगाया गया है। अब दोस्तों इन पर क्यों लगाया गया है मैंने आपको बताया, इतनी कर सकते हैं बैंकों से निकासी, मतलब कितने पैसे आप निकाल सकते हैं। तो दोस्तों सहकारी बैंक साई बाबा जो जन, जनता सहकारी बैंक है दोस्तों, उसमें आप बीस हजार रुपये से अधिक नहीं निकाल सकते, जबकि Surya friends union cooperative bank से आप पचास हजार रुपये तक निकाल सकते हैं। इस तरह नेशनल अर्बन कोऑपरेटिव बैंक के मामले में दोस्तों निकासी की जो समय सीमा है, जो प्रति ग्राहक है, वो दस हजार रुपये कर दी गई है। आरबीआई ने बिजनौर में स्थित United India cooperative bank limited पर भी कई प्रतिबंध समेत ग्राहकों द्वारा धन निकासी पर रोक लगा दिया है। तो केंद्रीय बैंक द्वारा चार बैंकों पर जो निर्देश है बैंकिंग विनियमन अधिनियम उन्नीस सौ उनचास के तहत जारी किए गए हैं, जो छह महीने तक लागू रहेंगे। यानी कि इन बैंकों से आप इतने से ज़्यादा पैसे नहीं निकाल सकते हैं छह महीने के लिए दोस्तों बैंक है। Reserve Bank ने एक अन्य बयान में कहा है कि उसने सूर्योदय स्मॉल फाइनेंस बैंक पर धोखाधड़ी से संबंधित कुछ मानदंडों के उल्लंघन को लेकर सत्तावन लाख पिछहत्तर हजार रुपये का जुर्माना भी लगाया है। तो ये सारी चीज़ें दोस्तों देखने में आई हैं और आप समझ गए होंगे कि किसी भी बैंक की स्थिति कभी भी खराब हो सकती है दोस्तों। ज़रूरी नहीं है कि आप स्टेट बैंक, पीएनबी, किसी प्राइवेट बैंक में अगर आपका पैसा है तो उन बैंकों की स्थिति खराब नहीं हो सकती है, किसी की भी हो जाएगी दोस्तों। अब डिपेंड करता है यहाँ पर जो स्टाफ है, जो बैंकों के दोस्तों अधिकारी हैं, जो प्रबंधन है, अगर वो सही से मैनेजमेंट नहीं करेंगे, वो सही से नहीं देखेंगे कि हमारे पास कितना पैसा आ रहा है, हम कितना लोन के रूप में दे रहे हैं, अगर इस चीज़ पर सही से नियंत्रण नहीं किया जाएगा और दोस्तों यहाँ पर अगर थोड़ी सी भी ढील बढ़ती गई तो निवेशकों का इस तरीके से जो इन्वेस्टर्स हैं, जो पैसा जमा करते हैं, उनका पैसा इस तरीके से अगर चला गया तो बैंकों को दिक्कत हो जाती है। ऐसे में फिर दोस्तों समय जो है ये जो पैसे निकालने की प्रक्रिया है इसलिए सेट की गई है कि कोई भी व्यक्ति बैंक से एक साथ पैसा ना निकाल ले। अगर मानकर चलिए आपके एक लाख रुपए हैं और अभी आप जाते हैं एक लाख रुपए निकाल लेते हैं तो बैंक खाली हो जाएगा। अब यहाँ पर अगर सरकार बोलती है कि नहीं भी आप सिर्फ एक बार में या एक दिन में या आप एक महीने में एक हज़ार निकालेंगे तो आपको एक लाख रुपए निकालने में कितना समय लगेगा। तो यानी कि बैंक के पास कुछ पैसा रहेगा, यानी कि बैंक अपना लेन देन कर सकता है। इसीलिए दोस्तों इन चारों बैंकों पर जो प्रतिबंध लगाया गया है। तो आशा करते हैं दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो, वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।